Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम computer gk के ऐसे 180 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो हरियाणा की पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं और हरियाणा की परीक्षाओं में जो क्वेश्चन एक बार पूछे जाते हैं उनके रिपीट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए ये सभी क्वेश्चन आपकी आने वाली हरियाणा की सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, इसलिए इस वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक जरूर देखें। इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नवीनतम कंप्यूटर स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? तो ये है solid state disk. Next question है, सी भाषा का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो सी भाषा का आविष्कार किया गया था डेनिस रिची के द्वारा। कंप्यूटर के जनक कौन है, यानी फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है? ये है चार्ल्स बेबेज। आधुनिक कंप्यूटर विज्ञान के जनक कौन है, यानी father of modern computer science, ये कौन है? एलन ट्यूरिंग। अगर आपसे सिंपल पूछा जाए फादर ऑफ कंप्यूटर तो आपका आंसर आएगा चार्ल्स बेबेज, और फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर या father of modern computer science ये पूछा जाए तो आपका आंसर आएगा एलन ट्यूरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दशमलव संख्या 16 के लिए बाइनरी समतुल्य क्या है? यानी आपको डेसिमल नंबर है 16, इसको बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना है तो क्या आएगा? आप सिंपल कैसे कन्वर्ट करते हैं, जैसे मान लो 16 को आपको कन्वर्ट करना है डेसिमल से। डेसिमल संख्या क्या होती है, जो आप पढ़ते हैं 0 से लेकर 9 तक जिसमें काउंटिंग आती है, जो हम काउंटिंग पढ़ते हैं, ये आपके डेसिमल नंबर सिस्टम होते हैं। और बाइनरी नंबर, बाई का मतलब होता है 2, जिसमें केवल 0 और 1 की फॉर्मेट में आपके आंसर हो, तो ये होते हैं आपके बाइनरी नंबर। तो इसको कन्वर्ट करने का क्या तरीका, जैसे मान लो 16 को करना है तो 16 को आप 2 से डिवाइड करोगे, 2 8 जा 16, शेष कितना बचा, रिमाइंडर कितना बचा, 0। फिर से इसको 2 से डिवाइड करोगे, 2 4 जा 8, रिमाइंडर कितना बचा, 0। 2 2 जा 4, रिमाइंडर कितना बचा, 0। 2 1 जा 2, रिमाइंडर कितना बचा, 0। और ये 1 है, अब ये 2 से डिवाइड नहीं होगा तो आप इस तरफ से लिखना स्टार्ट कर दोगे और ऐसे लिखोगे तो आपका आंसर आएगा 1 0 0 0 0। तो ये आपका आंसर आएगा, आपने 16 को कन्वर्ट कर दिया बाइनरी सिस्टम में, तो 1 0 0 0 0 ये आपका आंसर आ गया। तो इस प्रकार से आप कन्वर्ट करते हैं। एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे मान लो आपको 41 को, 41 आपका डेसिमल नंबर है, इसको आपको कन्वर्ट करना है बाइनरी नंबर में। आप कैसे कन्वर्ट करोगे, किसी भी संख्या को आप 2 से डिवाइड करते रहोगे, 2 से डिवाइड करोगे 2 20 पे जाएगा, 2 20 40, रिमाइंडर कितना बचा 1। फिर आप 2 से डिवाइड करोगे, 2 10 जा 20, कंप्लीट डिवाइड हो गया और रिमाइंडर कितना बचा 0। फिर 2 से डिवाइड करोगे, 2 5 जा 10, कंप्लीट डिवाइड हो गया, शेष 0 बचा। फिर 2 2 जा 4, रिमाइंडर कितना बचा 1।
फिर टू से डिवाइड करोगे, टू वन जा टू, रिमाइंडर कितना बचा जीरो। अब वन डिवाइड नहीं होगा, अब इस तरफ से लिखना स्टार्ट कर देंगे one zero one zero zero one, यानी जब आप फोर्टी वन को फोर्टी वन डेसिमल नंबर को कन्वर्ट करोगे बाइनरी में तो आप कैसे लिखोगे one zero one zero zero one. तो इस प्रकार से आप इजीली किसी भी डेसिमल नंबर को सोलह के अलावा कोई भी नंबर दे दिया जाए तो आप उसको इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको एक चीज और सीखनी है, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि बाइनरी नंबर दिया हो, बाइनरी नंबर से आपको कन्वर्ट करना है डेसिमल नंबर में, तो आप किस प्रकार से करोगे। मान लो आपके पास नंबर है वन जीरो वन वन, ये आपका बाइनरी नंबर है जिसमें केवल जीरो और वन आते हैं, इसको कन्वर्ट करना आपको डेसिमल नंबर में, तब किस प्रकार से करोगे। आप इसको सिंपल लिखो टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, इस प्रकार से जैसे आगे जो भी नंबर आएगा ये पावर्स बढ़ती जाएंगी। आपको क्या करना है, ये सभी जो है इनसे मल्टीप्लाई करनी है और आपस में ऐड करते जाना है। टू की पावर जीरो कितनी होती है, किसी भी चीज की पावर जीरो होगी तो वो होता है वन, तो वन इंटू वन वन प्लस में टू इंटू वन टू, और यहाँ पे आप जीरो देखते हैं तो उसको जीरो ही लिख दो, क्योंकि कोई भी पावर हो कितना भी बड़ा नंबर हो उसकी मल्टीप्लाई अगर आप जीरो से करोगे तो जीरो ही आ जाएगा। तो ये जीरो आ गया, टू की पावर थ्री कितना आ गया एट, एट इंटू वन एट। तो ये आपने पावर देखनी है क्योंकि अगर मल्टीप्लाई वन से होगा तो वही चीज आ जाएगी और जीरो से हो गया तो जीरो आएगा। तो ये कितना आ गया इलेवन आ गया। यानी आप इसको अगर कन्वर्ट करना हो तो इसको डेसिमल में कन्वर्ट करने के बाद क्या लिखोगे, इलेवन लिखोगे। तो ये आप कन्वर्ट कर सकते हैं। एक बार क्वेश्चन वाले इसको भी देखते हैं, टेन थाउजेंड, मान लो टेन थाउजेंड आपके क्वेश्चन में होता और आपको कन्वर्ट करना था तो आप क्या आपका आंसर सिक्सटीन आता, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री और इसके नीचे लिखोगे टू की पावर फोर। तो ये सभी आप इसे मल्टीप्लाई करोगे जीरो से तो ये कितने आते जाएंगे, जीरो आएंगे। किसी भी चीज को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आते जाएंगे और टू की पावर फोर कितना होता है, सिक्सटीन होता है। तो सिक्सटीन ये सभी ऐड करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटीन। तो आप देख सकते हैं ये आपने कन्वर्ट कर दिया बाइनरी से डेसिमल में। तो आप इजीली डेसिमल से बाइनरी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और बाइनरी से डेसिमल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपके क्वेश्चन में ये दोनों प्रकार से पूछे जाते हैं, आपको ये दोनों सीखने हैं और बिल्कुल इजी मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऊप्स इसका क्या अर्थ है, यानी इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। इसकी फुल फॉर्म है object oriented programming subject, object oriented programming subject. Next question है, कंप्यूटर की वर्तमान उपलब्ध पीढ़ी कौन सी है? तो प्रेजेंट टाइम में कौन सी कंप्यूटर की जनरेशन है, ये है पांचवी पीढ़ी, फिफ्थ जनरेशन। तो ये आपकी जो पहली जनरेशन थी वो किसके ऊपर बेस्ड थी, वैक्यूम ट्यूब बेस्ड थी। सेकंड जनरेशन ट्रांजिस्टर बेस्ड थी। Third generation integrated circuit based थी। Fourth generation VLSI micro processor based थी, आपको मेन याद रखना micro processor based. Fifth generation artificial intelligence या ULSI micro processor based. ULSI यानी ultra large scale integration, VLSI यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तो ये दोनों फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। साथ ही ये हर एक का किसके ऊपर बेस्ड है, फर्स्ट जनरेशन सेकंड, ये भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हार्डवेयर क्या है? तो हार्डवेयर है फिजिकल स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर की भौतिक संरचना, जिसमें कि आपका आता है जैसे सीपीयू आ गया, मॉनिटर आ गया, कीबोर्ड आ गया, यानी जो आप फिजिकली देख रहे हैं, माउस आ गया, कंप्यूटर डाटा स्टोरेज आ गया, स्पीकर्स आ गए, मदरबोर्ड आ गए, ये सभी आपके जो है हार्डवेयर के अंदर आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपके है Unix, Windows, Mac OS, Linux, ये सभी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है। फायरफॉक्स ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। नोटबुक, लैपटॉप किसकी श्रेणी में आते हैं? तो ये सभी पोर्टेबल कंप्यूटर की श्रेणी में आते हैं। कोड जो खुद को कॉपी करके और कंप्यूटर सिस्टम को करप्ट अथवा डेटा को नष्ट करने में सक्षम है, इसे क्या कहा जाता है? यानी जो अपने आप को कॉपी करता रहता है और कंप्यूटर सिस्टम को नष्ट कर देता है, डेटा को नष्ट कर देता है वहां के, तो इसको बोला जाता है कंप्यूटर वायरस। इंटेल कोर शब्द किस श्रेणी से संबंधित है? तो इंटेल संबंधित है माइक्रो प्रोसेसर से। कंप्यूटर सिस्टम का उपयोग करने के लिए किसी अन्य उपयोगकर्ता को प्रतिबंधित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? यानी कोई अन्य उपयोगकर्ता है जो आपके कंप्यूटर का उपयोग करे, उसको रोकने के लिए आप क्या करते हैं? सिक्योरिटी लगाते हैं, सुरक्षा लगाते हैं, तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाएगा? सिक्योरिटी। इनमें से कौन सी कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई है? तो ये होती है बिट। ईमेल एड्रेस के सही प्रारूप की पहचान करें। तो आप ईमेल एड्रेस कैसे लिखते हैं? कोई भी नाम सोच लिया आपने, एट द रेट जैसे जी मेल डॉट कॉम आ गया, at the rate Yahoo dot com आ गया, तो इस प्रकार से आप कोई भी नाम होता है, जैसे ये माइक नाम हो गया, एट द रेट उस वेबसाइट का नाम और डॉट कॉम, इस प्रकार से आप लिखते हैं नाम एट द रेट वेबसाइट का नाम डॉट कॉम। तो इस प्रकार से आपकी ये आंसर आ जाएगा ए ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी बाइनरी संख्या के लिए एक उदाहरण है? तो बाइनरी संख्या कौन सी होती है जिसमें केवल जीरो और वन की फॉर्मेट में हो? तो ये है वन जीरो वन वन जीरो, केवल जीरो और वन है, बाकी सभी आपकी जो है बाइनरी नंबर नहीं है। निम्नलिखित में से पुरानी प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी है? तो ये है मशीन लैंग्वेज। कैड का पूरा नाम क्या है? तो कैड की फुल फॉर्म है कंप्यूटर एडेड डिजाइन।
निम्नलिखित में से कौन सा एक डेटा को स्थायी रूप से स्टोर करता है, यानी जो डेटा को परमानेंटली स्टोर करता है, तो ये होता है हार्ड डिस्क में। नीचे दिए गए विकल्पों में से उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी है, यानी हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, तो ये है पास्कल। हम कंप्यूटर डेटा कहाँ संग्रहित करते हैं, कहाँ पर स्टोर करते हैं, तो ये करते हैं हार्ड डिस्क में। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस डॉक्यूमेंट में कंट्रोल प्लस जेड का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस जेड का उपयोग किया जाता है किसी भी चीज को वापस लाने के लिए, तो ये होता है अंडू के लिए। इनमें से किसका उपयोग नोट्स को नेटवर्क में जोड़ने के लिए किया जाता है? तो यह किया जाता है स्विच का उपयोग। कमजोर सिग्नल की रेंज और ताकत का विस्तार करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है रिपीटर का। नेटवर्क ट्रैफिक को नियंत्रित या निगरानी करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? यह किया जाता है फायरवॉल का। इंट्रानेट क्या है? इंटरनेट एक प्रकार का प्राइवेट नेटवर्क है। अनधिकृत डेटा की एक्सेस प्राप्त करने की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है? तो यानी जो अनऑथराइज्ड डाटा है उसको प्राप्त करना, यह कहलाता है हैकिंग। टीसीपी आईपी इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है transmission control protocol internet protocol. FIFO इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है first in first out. Volatile memory के उदाहरण की पहचान करें। तो वोलेटाइल मेमोरी कौन सी है? तो ये है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भाषा है? तो ये है C plus plus. A L U, A L U किसका एक हिस्सा है? तो A L U C P U का, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का एक हिस्सा है। ए एल यू की फुल फॉर्म क्या है? Arithmetic logic unit. निम्नलिखित में से गैर कंप्यूटर भाषा को हटाए। तो आपकी जो कंप्यूटर भाषाएं हैं वो है सी प्लस प्लस, कोबोल, बेसिक, ये सभी कंप्यूटर भाषाएं हैं, और एम एस एक्सेल ये कंप्यूटर भाषा नहीं है। एल ए एन इसकी फुल फॉर्म क्या है? यह लोकल एरिया नेटवर्क।
दूसरों को ईमेल भेजना महत्वपूर्ण जानकारी चोरी करने के लिए, जैसे यूजर नेम, पासवर्ड और बैंक विवरण, इसको किस रूप में जाना जाता है? यानी दूसरों को ईमेल भेजकर उसको अपने झांसे में लेना, इसको कहते हैं फिशिंग। जैसे मछली को जाल में फंसाया जाता है, तो ये भी आपका होता है एक प्रकार का फिशिंग। एक्सेल में बैकस्टेज व्यू का क्या उद्देश्य है? तो बैकस्टेज व्यू का पर्पज होता है नई शीट, सेव और ओपन शीट, प्रिंट और शेयर शीट बनाना। निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। शब्द में विकल्प ऑटो करेक्ट का उद्देश्य क्या है? तो ऑटो करेक्ट का मतलब क्या होता है? तो जो आपके गलत वर्तनी वाले स्पेलिंग हो, गलत वर्तनी वाले शब्द होते हैं, यानी जो गलत स्पेलिंग वाले वर्ड होते हैं उनको पता लगाता है, और जो सही स्पेलिंग होती है, सही वर्तनी वाले शब्द होते हैं उनको जो है सम्मिलित करता है। Where is B I O S? B I O S यानी basic input output system used. B I basic input output system कहां पर यूज होता है? ये होता है लोडिंग ऑपरेटिंग सिस्टम में। निम्न में से किस शॉर्टकट का उपयोग नोटपैड में टाइप की गई सामग्री, सामग्री को पूर्ववत करने के लिए किया जाता है, यानी उसको वापस पाने के लिए किया जाता है? तो ये होता है कंट्रोल प्लस जेड का उपयोग। तो आपको ये शॉर्टकट की से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको ये भी याद रखने हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं। नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाने से हमारी वीडियो अपलोड होते आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट उपकरण नहीं है? तो ये नहीं है माउस, माउस एक इनपुट उपकरण है। इनमें से कौन सा इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों के रूप में कार्य कर सकता है? तो ये है मोडेम। निम्नलिखित में से कौन सा सेंट्रल कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से अन्य कंप्यूटरों से डाटा भेजने और प्राप्त करने के लिए समर्पित होता है? तो ये होता है सर्वर। डब्ल्यू एल ए एन, इसकी फुल फॉर्म बतानी है। इसकी फुल फॉर्म है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। निम्नलिखित में से कौन सा एक बड़ी क्षमता का स्टोरेज डिवाइस है जो एक ठोस केस में रखे गए कई डिस्कों से बना है? तो इसको बोलते हैं हार्ड ड्राइव।
निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंटर ड्रम पर छवि बनाने के लिए लेजर की बजाय प्रकाश उत्सर्जन डायोड का उपयोग करता है? तो ये है एलईडी। एक मेगाबाइट किसके बराबर है? एक मेगाबाइट बराबर है एक हजार चौबीस किलोबाइट। ये आपका मेगाबाइट एमबी बराबर है एक हजार चौबीस केबी के। इनमें से किसको इंटरनेट पर सर्वर के रूप में भी जाना जाता है? तो यह जाना जाता है होस्ट को। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटरों के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ये नहीं है माइक्रोसॉफ्ट। कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से है? Mac OS, DOS, OS two, रैप, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं। विंडो खोजने के लिए किस फंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है, यानी किस फंक्शन की का उपयोग किया जाता है? तो ये है एफ थ्री का। तो आपको ये शॉर्टकट की जरूर याद रखनी है, शॉर्टकट की से रिलेटेड बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प सबसे बड़ी से छोटी से छोटी भंडारण इकाई का प्रतिनिधित्व करता है? यानी आपके बड़े से लेकर छोटे तक जाना है तो सबसे पहले आएगा मेगाबाइट, उसके बाद आएगा किलोबाइट, उसके बाद आएगा बाइट्स और उसके बाद है बिट्स। यानी बिट्स सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी यूनिट है मेमोरी की। उस नेटवर्क को चुने जो दुनिया भर के विभिन्न कंप्यूटरों को आपस में जोड़ता है, तो ये है इंटरनेट। इंटरनेट द्वारा प्रयुक्त मानक प्रोटोकॉल कौन सा है, यानी स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है? तो ये है TCP IP, transmission control protocol, internet protocol. निम्नलिखित में से कौन सी एक नेटवर्क सुरक्षा प्रणाली है जिसे किसी नेटवर्क से अनधिकृत पहुंच को रोकने के लिए डिजाइन किया जाता है? तो ये है फायरवॉल। ईमेल द्वारा थोक में भेजे गए अवांछित संदेश क्या कहलाते हैं? तो ये होते हैं स्पैम, यानी बहुत सारे मैसेज आपके पास भेजे जाए और जिनकी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये कहलाते हैं स्पैम। ये आपके बेसिकली होते हैं आपके डाटा चोरी करने के लिए किसी भी प्रकार से ये भेजे जाते हैं, इनको कहा जाता है स्पैम। निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम का एक मूल रूप है? तो ये है एमएस डॉस। सीडी लिखने के लिए कौन सी ड्राइव मदद करती है? तो यह इसको बोला जाता है सीडी बर्नर। कौन सी डिवाइस प्राथमिक मेमोरी से संबंधित है, यानी प्राइमरी मेमोरी से संबंधित है? तो ये है रैंडम एक्सेस मेमोरी। निम्नलिखित में से कौन सा एक कॉम्बिनेशनल डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो पूर्णांक बाइनरी संख्याओं पर अर्थमेटिक और बिट वाइज संचालन करता है? तो ये है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एएलयू।
निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपके है Microsoft Windows, Mac OS, Linux, तो ये नहीं है ऑटोकैड। ये आपके बार बार इस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन इसमें आपका चौथा ऑप्शन बदल दिया जाता है, बाकी तीन ऑप्शन सेम रहते हैं, Microsoft Windows, Mac OS, Linux, Unix, ये सभी आपको याद रखने हैं। वीआरएमएल इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है वर्चुअल रियलिटी मॉडलिंग लैंग्वेज। आदेशों यानी कमांड्स को पूरा करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है एग्जीक्यूटिंग। किस उपकरण को पॉइंटिंग डिवाइस कहा जाता है? पॉइंटिंग डिवाइस कहा जाता है माउस को। कागज पर रेखांकन करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? यह आउटपुट डिवाइस भी है, तो यह कहा जाता है प्लॉटर्स को, यानी प्लॉटर को। यह एक फाइल को सीडी रोम में कॉपी करने की प्रक्रिया है, तो यह होती है बर्निंग। इनमें से किसको वीडीओ यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट के रूप में भी जाना जाता है? तो यह जाना जाता है कंप्यूटर मॉनिटर को। एक जीबी, एक गीगाबाइट किसके बराबर होता है? तो यह होता है एक बिलियन बाइट्स के बराबर। हाफ बाइट, आधा बाइट किसके बराबर होता है? तो यह होता है निबल के बराबर, एक निबल के बराबर। इंटरनेट की गति को इसमें मापा नहीं जाता है, यानी इंटरनेट की स्पीड को किसमें नहीं मापा जाता है? तो ये है सीबीपीएस। बाकी इन तीनों में केबी किलोबाइट पर सेकंड इसमें मापा जाता है, मेगाबाइट पर सेकंड इसमें मापा जाता है और गीगाबाइट पर सेकंड इसमें मापा जाता है, जीबी पर सेकंड। एन्क्रिप्शन तकनीक निम्नलिखित में से किस सुविधा को बेहतर बनाती है? तो एन्क्रिप्शन टेक्निक होती है सिक्योरिटी के लिए, सुरक्षा के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो आउटपुट डिवाइस है आपका मॉनिटर। जब हम एक कंप्यूटर में दस्तावेजों पर काम करते हैं तो एक दस्तावेज का वर्किंग वर्जन, वर्जन डैश में संग्रहित होता है, तो यह होता है रैम में। कंप्यूटर में कौन से घटक को कंप्यूटर का दिल भी कहा जाता है, यानी हार्ट ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है माइक्रो प्रोसेसर को।
किसी भी संग्रहित दस्तावेज, फिल्म या फाइल को स्थायी रूप से हटाने के लिए यानी परमानेंटली हटाने के लिए, परमानेंटली डिलीट करने के लिए किस शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो ये है शिफ्ट प्लस डेल। तो ये आपका डिलीट का बटन होता है डी एल जिसपे लिखा होता है, तो ये उपयोग होता है परमानेंटली किसी भी चीज को रिमूव करने के लिए शिफ्ट प्लस डिलीट या डी ई एल, ये आपका आंसर आएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का रोम है? तो ये है प्रोम, P R O M. PROM की फुल फॉर्म क्या है? प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। ये आपको फुल फॉर्म भी याद रखनी है। ऐसे ये आपका है E P R O M, तो ये है erasable programmable read only memory. Next आपका आ जाता है E double E P R O M, ये है electrically erasable programmable read only memory. ये फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? तो ये होते हैं 8 बिट्स। निम्नलिखित में से क्या ईमेल पते का सही प्रारूप है? तो ईमेल पते में पहले नाम आता है, फिर एट द रेट आता है, फिर वेबसाइट का नाम आता है और फिर डॉट कॉम। कोई भी नाम at the rate Gmail dot com, at the rate Yahoo dot com, तो ये आपका नाम एट द रेट उस वेबसाइट का नाम और डॉट कॉम। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में समस्या को क्या कहा जाता है? तो किसी भी समस्या को कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में कहा जाता है बग। कंप्यूटिंग में यूआरएल, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, इसका क्या अर्थ है? तो यूआरएल का मतलब है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। एक कंप्यूटर पोर्ट का डायरेक्शन में डाटा प्राप्त कर सकता है, तो यह होता है बाई डायरेक्शनल। तो यानी एक कंप्यूटर पोर्ट दोनों डायरेक्शन में डाटा आ भी सकता है, जा भी सकता है, तो ये डाटा रिसीव भी कर सकता है और सेंड भी कर सकता है। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर बस नहीं है? तो कंप्यूटर बस है एड्रेस बस, डेटा बस और कंट्रोल बस। क्लॉक बस कोई भी कंप्यूटर बस नहीं है। तो आपको मेन तीनों यही याद रखनी है, data bus, control bus, address bus. निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की अस्थिर मेमोरी है, यानी वोलेटाइल मेमोरी है? तो ये है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। और वहीं रोम एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, जबकि रैम एक वोलेटाइल मेमोरी है। कंप्यूटिंग में डब्ल्यू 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 के लिए क्या अर्थ है? तो ये है वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म। तो ये आपको वॉर्म याद रखना है, world wide web worm. Logical memory को एक ही आकार के ब्लॉक में तोड़ना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है पेजेस।
एस आर ए एम इसका क्या मतलब है? इसकी फुल फॉर्म बतानी है। इसकी फुल फॉर्म है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। और वहीं अगर आपसे डी आर ए एम इसकी फुल फॉर्म पूछी जाए तो इसकी फुल फॉर्म है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो एक होती है स्टैटिक, एक होती है डायनेमिक। नेटवर्क विफलता मुख्य रूप से एक किसकी समस्या है? तो जब नेटवर्क चला जाता है यानी कनेक्टिविटी चली जाती है तो ये किसकी एक समस्या है? कनेक्टिविटी की एक समस्या है। एक वायरस को किस समस्या के रूप में माना जाता है? तो एक वायरस को सिक्योरिटी, सिक्योरिटी की समस्या के रूप में माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी बस उस स्थान को निर्धारित करती है जहां डेटा या सूचना भेजी जानी चाहिए? तो जहां पर डेटा या इंफॉर्मेशन को, कोई भी होगी ये भेजी जाएगी। यह कौन निर्धारित करता है? यह निर्धारित करता है एड्रेस बस। निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरीज हाल ही के डेटा और सूचनाओं को संग्रहित करके प्रदर्शन को बेहतर बनाने में मदद करती है? तो यह होती है cache memory. Cathode ray tube क्या किसके लिए उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है मॉनिटर में। संबंधित वर्गों के संग्रह को क्या नाम दिया जाता है? यानी a collection of related classes, उसको कहा जाता है पैकेज। किसी भाषा के निर्देश सेट में कमांड्स लिखे जाते हैं, यानी instruction set commands are written in, तो ये होते हैं आपकी मशीन भाषा में, मशीन लैंग्वेज में। एक निम्न स्तरीय भाषा यानी लो लेवल लैंग्वेज जो प्रतीकात्मक कोड में विभिन्न निर्देशों का प्रतिनिधित्व करती है और एक अधिक समझने योग्य रूप कहलाती है, तो इसको क्या कहा जाता है? तो यह कहलाती है असेंबली लैंग्वेज। कौन सी प्रक्रिया भौतिक या आभासी डिवाइस के कार्यान्वयन, संचालन और मेंटेनेंस का प्रबंधन करती है? तो यह होती है डिवाइस मैनेजमेंट, यानी implementation, operation and maintenance of a physical और वर्चुअल डिवाइस। निम्नलिखित में से कौन सा शेड्यूलिंग का मापदंड नहीं है? तो ये नहीं है रिक्वेस्ट टाइम। जो मापदंड है वो देखते हैं, turn around time, waiting time और रिस्पॉन्स टाइम। कंप्यूटर प्रणाली में इनमें से एक संख्या का प्रतिनिधित्व नहीं किया जा सकता है। तो जो नंबर्स होते हैं बाइनरी होते हैं, ऑक्टल होते हैं, हेक्साडेसिमल होते हैं, डेसिमल होते हैं, यूनरी नहीं होता है। तो सी इसमें आपका आंसर आएगा, इसमें प्रतिनिधित्व नहीं किया जाता है, ये आपका पूछा है।
ऐसी स्थिति को क्या नाम दिया जाता है जहां प्रक्रिया का एक सेट अवरुद्ध हो जाता है क्योंकि प्रत्येक प्रक्रिया एक संसाधन को पकड़ रही है और किसी अन्य संसाधन की प्रतीक्षा कर रही है जिसे किसी अन्य प्रक्रिया द्वारा अधिकृत किया गया है? तो यह होती है डेडलॉक। मुक्त मेमोरी स्पेस यानी फ्री मेमोरी स्पेस को छोटे भागों में तोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन। फाइलों को संग्रहित करने के लिए डायरेक्टरीज द्वारा किस प्रकार की संरचना का उपयोग किया जाता है? तो यह होती है श्रेणीबद्ध। निम्नलिखित में से कॉन्करेंसी के साथ कौन सी समस्या है? तो यह है प्रोड्यूसर कंज्यूमर। निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुक्रमिक सर्किट है यानी सीक्वेंशियल सर्किट है? तो ये है flip flop. C plus plus में मल्टीपल इनहेरिटेंस के कारण कौन सी समस्या उत्पन्न होती है? तो मल्टीपल इनहेरिटेंस के कारण डायमंड प्रॉब्लम, डायमंड समस्या उत्पन्न होती है। सी प्लस प्लस में रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म को किस प्रकार कार्यान्वित किया जाता है? तो यह किया जाता है यूजिंग वर्चुअल फंक्शंस, आभासी कार्यों का उपयोग करके। निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरीज किसी मशीन के प्रदर्शन को तेज करती है? तो ये होती है रजिस्टर्स। किसी सिंगल यूनिट के तहत डेटा को लपेटने को क्या कहा जाता है? तो यह होता है एनकैप्सुलेशन। इनहेरिटेंस किस संकल्पना पर काम करता है? तो यह होता है रीयूजेबिलिटी यानी पुनर्प्रयोग पर। ऑब्जेक्ट एक दूसरे के साथ एक दूसरे को सूचना भेजते और प्राप्त करते हुए संवाद करते हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो यह होती है मैसेज पासिंग। विजुअल बेसिक के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो विजुअल बेसिक के बारे में सही है, यह केवल वैकल्पिक मापदंडों को स्वीकार करता है। विजुअल बेसिक किस प्रकार की प्रोग्रामिंग भाषा है? तो यह है इवेंट ड्राइवन। निम्नलिखित में से कौन डायरेक्ट पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? तो डायरेक्ट पॉइंटिंग डिवाइस है, टच पैड हो गया, माउस आ गया आपका, टच स्क्रीन आ गया, तो जॉयस्टिक एक डायरेक्ट पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है।
सी प्लस प्लस में डेटा प्रकार का उपयोग करके कोई उपयोगकर्ता फाइलों में जानकारी लिख सकता है और फाइलों से जानकारी पढ़ सकता है, तो यह होता है एफ स्ट्रीम में। सी प्लस प्लस में निम्नलिखित में से कौन सा डेटा प्रकार मेमोरी लोकेशन और वेरिएबल्स को एड्रेस को स्टोर करता है? तो यह होता है पॉइंटर। किसी प्रोग्राम को निष्पादन के समय क्या कहा जाता है? यानी एग्जीक्यूशन के समय, किसी प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के समय क्या कहा जाता है? तो ये होते हैं प्रक्रिया, प्रोसेस। डैश से एक प्रोग्राम बना होता है, तो प्रोग्राम बना होता है मशीन कोड अनुदेश से, मशीन कोड इंस्ट्रक्शन से। एक संस्थापना वाली फाइल को कंप्यूटर में किस प्रारूप में सेव किया जाता है? तो यह होती है डॉट ई एक्स ई की फॉर्मेट में। D I R direct command M S DOS में क्या कार्य करता है? तो यह होता है इट लोकेट दी फाइल, यानी फाइल के सही स्थान का पता लगाता है। अगर आपको फॉन्ट का चुनाव करना है तो आप किस शॉर्टकट कुंजी संयोग का उपयोग करेंगे? तो आपकी शॉर्टकट की होगी, अगर आपको फॉन्ट का चुनाव करना है तो यह होगी कंट्रोल प्लस डी। आप कीबोर्ड के उपयोग के साथ एमएस ऑफिस प्रोग्राम में टैब के माध्यम से कैसे आगे बढ़ेंगे? तो टैब के माध्यम से आगे बढ़ेंगे एट और फिर राइट या लेफ्ट एरो कीज के साथ। बैकस्टेज व्यू को आप कैसे उपयोग में लेंगे? तो ये होगी आपकी alt plus F. Office dot com पर जाने के लिए आप किस कुंजी को दबाएंगे? तो ये होगी एफ वन कुंजी। आपको एक पूरे पैराग्राफ को चुनने के लिए एक निश्चित बिंदु पर कितनी बार क्लिक करना है? तो आपको एक बिंदु पर तीन बार क्लिक करना है, यानी तीन बार लगातार क्लिक करना है और आप पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट कर सकते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क से आप क्या समझते हैं? तो कंप्यूटर नेटवर्क होता है एक दूसरे से जुड़े हुए दो या दो से अधिक कंप्यूटर, यानी कम से कम दो कंप्यूटर जुड़े होने चाहिए और उससे अधिक कंप्यूटर जुड़ते हैं तो उस पूरे सिस्टम को आप बोलते हैं कंप्यूटर नेटवर्क। डब्ल्यू ए एन, इसकी फुल फॉर्म बतानी है, वाइड एरिया नेटवर्क। डाटा स्थानांतरण के लिए संपर्क में उपयोगीकरण व तकनीकों की गणना करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो यह होता है डाटा कम्युनिकेशन।
सीमित भौगोलिक परिधि में इंटरनेट पर होने वाले वार्तालाप को क्या कहते हैं? तो यह होती है V O W L A N, यानी वॉइस और वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, ये आपके लिमिटेड ज्योग्राफिक पैरामीटर में। जब विभिन्न ग्राहकों की फाइलें व सर्वर एक अकेले सर्वर पर होस्टेड होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। इनमें से किसकी मदद से एक स्टैटिक वेब पेज, स्थैतिक वेब पेज बनाया जाता है? तो यह बनाया जाता है एच टी एम एल की मदद से। आपसे एच टी एम एल की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, तो ये आपका आएगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। एक स्टैटिक पेज, एक स्थैतिक पृष्ठ जानकारी कितनी बार बनाई जा सकती है? तो यह होती है एक बार ही बनाई जा सकती है, डिजाइंड ओनली वंस। वेबसाइट तुरंत लोड होती है अगर वो किस पर बनाई जाती है? अगर वह एच टी एम एल पर बनाई जाती है। मार्कअप व स्टाइल कोड को एच टी एम एल में कौन अनुवाद करता है, कौन ट्रांसलेट करता है? तो यह करता है जनरेटर। संख्यात्मक संख्या के प्रोसेस को प्रसंस्करण के लिए कौन सी भाषा अच्छी होती है? तो यह होती है फोरट्रेन। अच्छे तरह से संरचित, संरचित व पठनीय प्रोग्राम लिखने के लिए कौन सी भाषा साध्य होती है? तो यह होती है पास्कल। किस भाषा को किसी भी यंत्र पर कोड किया जा सकता है? तो यह होती है जावा। पीएचपी, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? तो इसकी फुल फॉर्म होती है पर्सनल होम पेज, और अब इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है हाइपर टेक्स्ट प्रोसेसर। तो ये आपको कंफ्यूज कर सकती है, तो आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है। पीएचपी की फुल फॉर्म क्या होगी? Hyper text processor. ये आपके अगर ऑप्शन में हाइपर टेक्स्ट प्रोसेसर ना हो, हो तो आपका आंसर क्या आएगा? Personal home page. आप लेखांकन सॉफ्टवेयर में क्या नहीं कर सकते, यानी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में आप क्या नहीं कर सकते? तो आप क्या कर सकते हैं? Calculate payables, keep trial balance, tax determination यानी टैक्स निर्धारण के लिए इसका उपयोग हो सकता है, शेष परीक्षण रखने के लिए इसका उपयोग हो सकता है, देय राशियों की गणना के लिए इसका उपयोग हो सकता है, लेकिन इन्वेस्ट मनी धन निवेश के लिए इसका उपयोग नहीं होगा। प्राथमिक मेमोरी यूनिट कौन सी है, यानी प्राइमरी मेमोरी कौन सी है? तो ये है random access memory. CPU, CPU क्या है? ये इसकी फुल फॉर्म होगी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। रोम क्या है? ये है रीड ओनली मेमोरी।
दैनिक पत्रिका में वाउचर रद्द करने के लिए किस शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो यह होती है एल प्लस एक्स। सभी प्रविष्टियों यानी सभी एंट्रीज को देखने के लिए आप किस रूट का अनुकरण करेंगे, किस रूट को फॉलो करेंगे? तो ये हो गया सबसे पहले display, day book, select period. Menu अवधि को बदलने के लिए किस फंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है F2 का। साइबर सुरक्षा को और किस नाम से जाना जाता है, यानी साइबर सिक्योरिटी को किस नाम से जाना जाता है? तो यह है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी या सूचना तकनीकी सुरक्षा। किस प्रकार के साइबर सुरक्षा के खतरे में पीड़ित व्यक्ति के कंप्यूटर में द्वेषपूर्ण कंप्यूटर सॉफ्टवेयर द्वारा फाइलों पर अवरोध दिया जाता है? तो यह होती है रैंसमवेयर। स्लैक स्पेस से आप क्या समझते हैं? तो स्लैक स्पेस होती है फाइल के तार्किक और भौतिक माप के बीच का फर्क, यानी difference between a file logical and physical size. नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन आपके सिस्टम को खराब करने के लिए अपनी प्रतिकृति नहीं बनाता है, यानी अपने आप को कॉपी नहीं करता है? तो ये होता है ट्रोजन हॉर्स। और जो कॉपी करते हैं macrovirus, suppress infector, resident virus. EDI, EDI की फुल फॉर्म बतानी है, इसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज। व्यवस्थित सेवा पद्धति से आप क्या समझते हैं, यानी मैनेज्ड सर्विस अप्रोच, इससे आप क्या समझते हैं? तो ये है आपका सभी बी टू बी संगठन कार्यों के लिए बहिस्त्रोतन के लिए, यानी outsourcing all the B to B integration task. B to C पद्धति से आप क्या समझते हैं? तो ये होता है उपभोक्ताओं के लिए कार्य करने वाले व्यवसाय। आर ए एम, इसमें ए का क्या मतलब है? ये होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो ए का मतलब क्या आएगा? एस एस। विकल्पों में से आउटपुट डिवाइस की पहचान करें, तो आउटपुट डिवाइस है monitor. E commerce, e commerce में ई का क्या मतलब है? तो ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक। जालसाजी से आप क्या समझते हैं? तो जालसाजी है यानी फिशिंग, जालसाजी है किसी तीसरे व्यक्ति द्वारा निजी डाटा चोरी किया जाना, इसको कहा जाता है फिशिंग, जालसाजी। पूर्ण रूप से खतरे से सुरक्षा के लिए एक एंटीवायरस को किस प्रकार का अभिगमन प्रदान किया जाता है? तो यह होता है पूरे सिस्टम में विशेषाधिकृत अभिगमन।
किस प्रकार के एंटीवायरस अनुसंधान के लिए नए वायरस का पता नहीं चलता? तो ये होते हैं हस्ताक्षर आधारित अनुसंधान, सिग्नेचर बेस्ड डिटेक्शन। किस प्रकार के वायरस अनुसंधान द्वारा कलन विधि का इस्तेमाल किया जाता है, यानी एल्गोरिथम का इस्तेमाल किया जाता है? तो ये होता है अनुमान। एक स्थिर वर्ग में एब्स्ट्रैक्ट वर्क को घोषित करने पर क्या होगा? तो यह होगा, यह सफलतापूर्वक एग्जीक्यूट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा डिस्ट्रक्टर के बारे में सच नहीं है? तो यह नहीं है, इसे भारी रूप से बुलाया जाना चाहिए, तो यह सच नहीं है। तो जो बातें सही है वो देखते हैं। यह रिलीज लॉग को रिलीज करता है, यह सभी नेटवर्क संसाधनों को रिलीज करता है, यह सभी डेटाबेस कनेक्शन या फाइलों को बंद कर देता है। जावा डबल ई किसके लिए काम में लिया जाता है? तो यह सर्वर से चलने वाले एप्लीकेशन के लिए काम में लिया जाता है। जटिल ठोस थ्री डी बेसिक प्रिमिटिव से बनाए जा सकते हैं। यदि एक सर्कुलर बेस से एक दीर्घवृत्त बनाना हो, यानी एक एलिप्स बनाना हो, तो कौन सी कमांड प्रयुक्त होगी? तो ये होगी सेंटर कमांड। सॉलिड प्रिमिटिव व स्वेप्ट सॉलिड से कंपोजिट सॉलिड बनाने के लिए कौन से ऑप्शन का उपयोग किया जाता है? तो ये होता है ब्लूएन। किसी मॉडलिंग में थ्री डी सॉलिड की संख्या को प्रिमिटिव माना जाता है, तो यह होता है सॉलिड मॉडलिंग में। स्टेटस बार पर ऑर्थो बटन को चयनित करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो ये शॉर्टकट की है एफ एट। निम्नलिखित में से कौन सी कमांड यूटिलिटी कमांड से संबंधित है? तो एंड कमांड यूटिलिटी कमांड से संबंधित है। ऑटोकैड में चयनित पैट, पैट, पैटर्न की रेखीय संरचनाओं को बनाने के लिए एवं एक ऑब्जेक्ट को एक क्षेत्र में भरने के लिए कौन सी कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो यह होती है हेच कमांड। ड्राइंग के डिस्प्ले स्केल को परिवर्तित करने के लिए जूम कमांड का प्रयोग किया जाता है। जूम कमांड के अंतर्गत सब ऑप्शन डायनेमिक का क्या उपयोग है? तो डायनेमिक का उपयोग है ड्राइंग के पहले से निर्दिष्ट भाग को प्रदर्शित करता है, यानी जो display the portion of the drawing specified already. Switch on and off the object snap. Object snap को बंद व चालू करने के लिए कौन से शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो ये है एफ थ्री। एक्टिव एक्स नियंत्रण में ए टी एल ये क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है एक्टिव टेम्पलेट लाइब्रेरी।
ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य कार्य क्या है? तो ये है, यह अंत उपयोगकर्ता और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। प्रक्रियाओं की स्थिति का सही क्रम क्या है? तो इसमें आपकी सही प्रक्रिया होगी, ये आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो सबसे पहले न्यू, रेडी, रन, वेट और फिर कंप्लीट। आप जावा में कमांड लाइन तर्क कैसे पा सकते हैं? तो ये हो गया आपका Java class name A R G one, A R G two. निम्नलिखित में से कौन एसेस स्पेसिफायर्स के दायरे में सही क्रम में व्यवस्थित है? तो ये आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ये आप सबसे पहले आएगा पब्लिक, डिफॉल्ट, प्रोटेक्टेड और फिर प्राइवेट। एडीओ में निम्नलिखित में से कौन से प्रकार के कर्सर रिकॉर्ड सेट के किसी भी रिकॉर्ड में जा सकता है? तो ये होता है स्टैटिक। निम्नलिखित में से कौन सा विजुअल बेसिक में जीआईटी का एक प्रकार नहीं है? तो ये है पोस्ट जीआईटी और बाकी प्री जीआईटी, इकोनो जीआईटी और नॉर्मल जीआईटी, ये सभी विजुअल बेसिक में जीआईटी के प्रकार हैं। मॉड्यूल्स में डिकम्पोजिशन, अपघटन के बारे में क्या सच है? तो ये है, यह परीक्षण को आसान बनाता है, makes it easy, easier to test. Arrange, strings इत्यादि जैसे अग्रवर्ती वैशिष्ट्य का इस्तेमाल करने के लिए कौन सी जावा लाइब्रेरी की मदद ली जाती है? तो यह होती है जावा डॉट एल ए एन जी। क्या होगा जब कोई उपयोगकर्ता जावा के एक पैरामीटर निर्मित कंस्ट्रक्टर को परिभाषित करता है और डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर को नहीं? तो यह होती है कंपाइलर एक त्रुटि दिखाएगा क्योंकि उपयोगकर्ता को डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर को भी परिभाषित करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप साइन मैग्नीट्यूड में एक नेगेटिव का प्रतिनिधित्व कैसे करते हैं? तो यह होगा पहले बिट साइन का प्रतिनिधित्व करेगा, sign bit one negative sign का प्रतिनिधित्व करेगा। यह आपका सिस्टम दिया हुआ है। उपरोक्त कोड का आउटपुट क्या होगा? तो ये होगा text class executed, test class executed. Next question है, एक अब्स्ट्रक्ट वर्ग ए में तीन अब्स्ट्रक्ट विधियां हैं। अब्स्ट्रक्ट वर्ग बी उन विधियों में से केवल एक को परिभाषित करता है क्योंकि यह वर्ग ए को विस्तारित करता है। वर्ग सी वर्ग बी को का विस्तार करता है और वर्ग ए के अन्य दो तरीकों को लागू करता है। जब आप इस परिदृश्य के साथ संकलन करते हैं तो निम्न में से कौन से होने की संभावना है? तो ये आपका आंसर आएगा कोड संकलित संकलित करेगा क्योंकि कक्षा ए के सभी तरीकों को बी और सी द्वारा लागू किया जाता है। और आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए। साथ ही स्टडीजोन चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें। Thank you.